नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। Stenographer और Junior Assistant cum Typist के पदों पर Indira Gandhi National Open University यानी इग्नू द्वारा भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के माध्यम से कुल 102 पद भरे जाएंगे, जिनमें Stenographer के बावन पद और Junior Assistant के 50 पदों पर भर्ती की जाएंगी। आवेदन ऑनलाइन माध्यम से ही होंगे, जिसकी अंतिम तिथि इक्कीस December 2023 है। इच्छुक उम्मीदवार Central Universities Recruitment के official website exams dot N T A dot A C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा आवेदन प्रक्रिया शुरू की जा चुकी है। आवेदन करने के लिए लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। चलिए अब हम बात करते हैं इसके आवेदन शुल्क के बारे में। जो अभ्यर्थी अनारक्षित या ओबीसी वर्ग से अपना संबंध रखते हैं उनसे हजार रुपये आवेदन शुल्क के रूप में लिए जाएंगे। वहीं ईडब्ल्यूएस, एससी या एसटी वर्ग के अभ्यर्थियों को छह सौ रुपये देने होंगे। हालांकि दिव्यांगजनों में हालांकि दिव्यांगजनों से किसी प्रकार के आवेदन शुल्क नहीं लिए जाने हैं। अभ्यर्थी चाहे तो आवेदन शुल्क का भुगतान डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के जरिए भी कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं इस पद के लिए अभ्यर्थियों की योग्यता के बारे में। इस पद पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को 12वीं पास होना जरूरी है। साथ ही टाइपिंग की स्पीड अच्छी होनी चाहिए, जिसके तहत अंग्रेजी में कंप्यूटर पर 40 शब्द प्रति मिनट और हिंदी में 35 शब्द प्रति मिनट टाइपिंग स्पीड होने चाहिए। वहीं Stenographer के पद के लिए इच्छुक उम्मीदवार को शॉर्ट हैंड में 80 शब्द प्रति मिनट स्पीड होने जरूरी है। आइए अब जानते हैं इस पद के लिए चयनित उम्मीदवारों को मिलने वाले सैलरी के बारे में। तो जो उम्मीदवार Junior Assistant के लिए चयनित होंगे तो उन्हें सातवें वेतन आयोग से पे लेवल दो यानी उन्नीस हजार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हजार दो सौ रुपये तक दिए जाएंगे। इसके अलावा जो उम्मीदवार Stenographer के पद के लिए चयनित होंगे उन्हें पच्चीस हजार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हजार सौ रुपये मासिक वेतन के रूप में दिए जाएंगे। आइए अब बात करते हैं अभ्यर्थियों की आयु सीमा के बारे में। तो Junior Assistant cum Typist पद के लिए उम्मीदवारों की आयु सीमा 18 वर्ष से लेकर 27 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। वहीं जो उम्मीदवार Stenographer पद के लिए आवेदन कर रहे हैं उनकी अधिकतम आयु 30 वर्ष तक होनी चाहिए। हालांकि जो अभ्यर्थी अपना संबंध आरक्षित वर्ग से रखते हैं उन्हें आयु सीमा में छूट दिए जाएंगे। आवेदन करने से पहले इसके नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ें। नोटिफिकेशन लिंक भी हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। आपको आवेदन करने के समय किसी प्रकार की परेशानी का सामना ना करना पड़े, इसके लिए आइए अब हम आपको बताते हैं इसके आवेदन प्रक्रिया के बारे में। आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा, जिसकी चर्चा हम ऊपर भी कर चुके हैं। साथ ही आवेदन लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखे हैं, आप चाहे तो यहाँ से भी डायरेक्ट जाकर आवेदन कर सकते हैं। आधिकारिक वेबसाइट के होम पेज पर आने के बाद आपको C U E R C दो हज़ार तेईस चौबीस रजिस्ट्रेशन ओपन पर क्लिक करना होगा। फिर यहाँ रजिस्ट्रेशन करने के बाद ऑनलाइन फॉर्म भर लें। फॉर्म भरने के बाद अंतिम में मांगे गए आवेदन शुल्क का भुगतान करें। आप चाहे श्रेणी आप जिस श्रेणी से अपना संबंध रखते हैं उस श्रेणी के हिसाब से आपको आवेदन शुल्क देने होंगे। आवेदन में मांगे गए जरूरी दस्तावेजों और अन्य जानकारी को ध्यानपूर्वक भर लें। फिर अंतिम में सबमिट करके आवेदन का प्रिंट अपने पास जरूर रखें। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।